कहां है अंडवल सर्गनाद दाउद एप्राहें क्या दाउद का पता भूली मोदी सरकार केंद्रे ग्रह राज्य मंत्री हरी भाई चौधरी का बयान दाउद के ठिकाने का पता नहीं नमस्कार वंदे मातरम में आपका स्वागत है मैं हूँ मुकेश कुमार और मैं हूँ अंजुली भंडाल यहां लोग सभावे बीजेपी के सांसर नित्या नेंदर राय के सवाल का जवाब देते हुए केंद्रे ग्रिह राजमंतरी हरिवाई चौधरी ने माना की सरकार के पास मुंबई ब्लास्ट के मुख्यारों पी दाउद का पता नहीं है सरकार ये नहीं जानती कि दाउद पाकिस्तान में कराची के पौश एरिया क्लिफ्टन रोड पे रहते हैं हलाकि सरकार के दूसरे राजमंतरी किरिन डिजेजू ने बात को सभालते हुए सरकार के अपने पुराने स्टैंड पर कायम रहने की बात कही है हम चर्चा करेंगे अपने महमारों के साथ और जानने की कोशिश करेंगे कि क्या सही में सरकार को दाउद का पता मालून नहीं है क्या ग्री मंतराले के अधिकारियों ने गलत जवाब तैयार करके मंतरी को दिया था और हम कुछ दिन पहले डाउत के पर्तेरपट पर उठेश सवाल पर भी चर्चा करेंगे चर्चा को आगे बढ़ाने के लिए हमारे साथ मौझूद होंगे गुरगाउं से हमारे साथ होंगे रिटाइर जिनरल बक्सी, जीडी बक्सी सब होंगे जो की डिटार्ड मेजर जेनरल हैं इसके अलावा दिल्ली से हमारे साथ जूरेंगे कॉंगरेस के प्रवक्ता राजी प्यागी और लखनौ से हमारे साथ जूरेंगे बीजेपी के प्रवक्ता आईपी सिंग और समाजवाली के नेता रवी दास महरोतरा तो करते हैं कारिटरम की शुरुवात डॉन को पकड़ना मुश्किली नहीं ना ममकेन है तो भरके Most Wanted आतंगवादी और Underworld डॉन के ठिकानी को लेकर हरिभाई चौदरी द्वारा दीगर बयान के बाद ग्रे राजे मंत्री किरन डिजिजू ने जो सफाई दी है अब ये सवाल खड़े हो रहे हैं कि किरन डिजिजू के बयान के बाद जो गैर जिम्मेदारानों बयान हरिभाई चौदरी ने दिया था उससे एक बाद तो साफ है कि मुश्किले मूदी सरकार की बढ़ने लगे और हो भी क्यों ना सवाल मूदी सरकार पर खड़े कर रहा है वपक्ष पेशेक रिपोर्ट डॉन को पकड़ना मुश्किली नहीं ना ममकिन है अंडर वर्ड के सरकना और भारत के मोस्ट वांटेड दाउद इब्राहिम की पार्क में कथित मौजूद की मंगलवार को संसद और उसके बहार चर्चाओं में बनी रही पहले ग्रहराजमंत्री हरिभाई चौदरी ने विवारास पद बयान दिया और उसके डेमिस कंट्रोल के लिए दूसरे ग्रहराजमंत्री ने यूटर्ण लेते हुए कहा कि सरकार यही मानती है कि दाउद अभी पाकिस्तान में है दरसल ये विवाज शुरू हुआ ग्रहराजमंत्री हरिभाई चौदरी के उस बयान से जिसमें उन्होंने दाउद के ठेकाने के बारे में कोई जानकारी ना होने की बात गही थी इस पर बवाल हुआ और विपक्ष ने मुदी सरकार कोन के पुराने बारे याद दिलाते हुए घेरना शुरू कर दिया इसके बाद ग्रहराजमंत्री किरन रिच्रू सामने आए और यूटर्न लेते हुए उन्हेंने कहा कि सरकार मानती है कि दाउट पाकिस्तान में ही है आपको बता दे कि यूपिस सरकार ने दावा किया था कि दाउट पाकिस्तान में है सरकार की तरफ से वाकाइदा दाउट का कराची की कलिफ्टन रोड का पता ठिकाना भी बताया गया था वहीं भले ही हरी भाई चौदरी के बयान पर ग्रहराजमंत्री किरन रिच्रू ने यूटर ले लिया हो लेकिन अब भी मोधी सरकार ने कहीं न कहीं ये माना है कि उसे दाउट के बारे में कोई जानकारी नहीं है ब्यूर रिपोर्ट साथना नियूस जी हाँ तो करते हैं बंदे बात्रब की शुरुआता सीधा चलते हैं रिटार्ड मेजर जेंडल जी डी बक्सी जी के पास बक्सी जी स्वागा थे आपका बंदे बात्रब में केहते हैं के नहीं सरकार अपने पुराने स्टैंड पर कहेंगे या सिरफ राजअठी हो रही है बक्सी जी से साइद अगरा संपर के अदिव नहीं हो पहर रहा है तो बिजे पी के जो प्रवक्ता IP सिंग साव हमारे साथ जोड़े है IP सिंग से बात करेंगा IP जी आप हमारी अगर बात सुन रहे होंगे तो आप बताएं यही सवाल आप से भी है कि जिस तरीके से सरकार के एक ग्री राजमंत्री आते हैं और कहते हैं कि उनके पास दाओद के ठीकाने का कोई पता नहीं है और उनके रडार पे अभी दाउद नहीं है और दूसरे राजमंतिने तत्कानवाद आते हैं और डैमेज कंट्रोल करते हुए कहता है कि नहीं सरकार अपने पुराने स्टैंड पे कायन हो उनके पास जानकारी है कि दाउद पाकिस्तान में है क्या कहेंगे आ कहर बरपाइस देश पर और लगाकार लंबे समय तक सीडियल ब्लास्ट मुंबई कुम में हुआ और मुंबई को हिला कर रख दिया ता डाउद इंबराई में साहिद इतना बड़ा कुख्यात आतनबादी जिसकी तलास लंबे समय से भारत की जो बड़ी एजेंसियां चाहे चाहे सिवियाई हो चाहे रा हो या इंटेलिजन्स वीरो हो या यहां की जितनी पाउर्ट को ले करके अभी तक और समंधिस की स्थिति में है एक गरी राजमंतरी कहते हैं कि वो पाकिस्तान में है और दूसरा कहता है कि पता नहीं कहां पे है सरकार के रिकॉर्ड में नहीं है क्या कहेंगे आप राजनीती हो रही है या सही में कोई कूटनितिक चाल है इस दोनों बयानों के बीच में देखिए सबसे पहले तो मेरे हिसाब से एक सुरक्षा विश्चक के हिसाब से जो जो दावूद है वो हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है पाकिस्तान में ये ओपरेशनल इंटेलिजिंस का मामला होना चाहिए मेरी समझ से में हमारी खुफिया एजन्सी की प्राइम टार्गेट होनी चाहिए वो और उसके बारे में हमें ज्यादा बाचीत नहीं करनी चाहिए केवाल अपना काम करके दिखा देना चाहिए जी वो ये यहां है हमने इसके पास गोहार लगाई है हमने यहां पे रोना रोया है हम आज अमेरिका के पास गए है आज हम पाकिस्तान की अदालतों के सामने अपनी नाक रगड रहे हैं ये क्या बेहुदा बात है साब ये बहुत बड़ा देश है बहुत ताकतवर देश है हमको ऐसे जो ऐसे विश्यों के बारे में बातचीत नहीं करनी चाहिए अब एक्षन का टाइम आया है क्या एक्षन होना चाहिए बक्सी साथ अब उर्ता से देख रहे थे कि अब मोदी सरकार आ गई है जी बक्सी साथ जिस तरीके से मुजाद एक्षन करता है सीधे पाकिस्तान में जाकर कि क्या उसी तरीके का एक्षन भारतिय सरकार को भी करना चाहिए भारत की मिलिटरी को भी करना चाहिए सीधा अगर दाउद के ठिकाने का आपको पता है तो आप सीधा जाईए और वहाँ पे बार कीजिए या तो पकड के लिए या वही पे धारासाई कर दीजिए क्या इस तरीकी की बात करना चाह रहे हैं आप बेशक अमेरिका ने क्या किया वहाँ पे उन्होंने क्या पाकिस्तान की अदालतों में गोहार लगाई थी उसामा बिल लाडन के लिए उन्होंने सीधे जाके पता लगाया उसामा बिल लाडन कहां है पता चला कि पाकिस्तान की बिलिटरी अकैडमी काकूल से 800 गज़ दूर उ वोसी ने अपने वहां पर मेरीन कमांडो भेजे, वो सील्स को भेजा और वहां उसको खतम कर दिया। यह है एक महाशक्ति का की परिभाशा और महाशक्ति की कारवाई। बिल्कुल। तो मक्सी साब क्या लगता है आपको जो मोधी सरकार चुडाव से पहले जिस तरीके से कह रही थी कि तत्काल चुडाव सरकार रदी उनकी बन गई तो तत्काल वो करवाई करेंगे और दाउद को लाएंगे यहाँ पर अब इस्तिति वो इसी राजनितिक बन नहीं रही है करवाई करने से बचना चाहती है शाइद इस तरीके का बयान इसी लिए दिलवायल गया है लेकिन मुझे पूरी उमीद है हमारी मोदी सरकार में दोवल जैसे जो है श्री डोवल जैसे महान ऑपरेशनल जो ऑपरेशन में हिस्सा ले चुके हैं वो आजकल राष्ट्रे सुरक्षा सलाकार है हमारे तो मुझे पाक का यकीन है कि कोई ठोस कारवाई की जरूर होगी ले पाची तो नहीं करना चाहें हम केवल एक्षन का नतीजा और रिजल्ट देखना चाहेंगे लेकिन अबक्षे से यहां पर राजनीती हो रही है ऐसे भी सुभुगार देखने को मिल रही है क्योंकि अगर माना जाए तो दिल्ली के पूर पूलस कमिशनर नीरच कुमार जब सिवियाई में थे तो उन्होंने बात कही थी कि 1993 के दमागों के बाद दरसल आत्म समर्पन के लिए जो दाउध है उन्होंने तीम बार पून किये थे लेकिन उस्वक्त की जो सरकार है और खुद सिवियाई के कुछ अधिकारी थे उन्होंने को इंटरस्ट ही नहीं लिया है क्या राजनिती इसकदर हो रही है देखिए मैं समझता हूँ ऐसे ऑपरेशनल मामलों को राजनिती की जो है रोटियां सेकने के बिलकुल परे रखना चाहिए जी बात ये है कि दावूद इबराहीम हमारा बहुत बड़ा गुनहगार है जी कोई दोसों से जादा भारतिय ब उसके खिलाब केवल एक्शन होना चाहिए कोई बातचीत नहीं होनी चाहिए राजने टिक विवाद चिल काओं बेमाने है जी बिलकुल बिलकुल अगर ये जो कहानी शुरू की जा रही है कि सी बी आई उसको सरंडर करवा रही थी जी और वो अपनी शर्तें रगरा था कि आप ये वाले होटल में मुझे रहना है जी इतने लाख रुपय का कमरा चाहिए ये कोरा बक्वास है जी ऐसे आदमी से ऐसी बात करना एक जुर्म है मैं समझता है लेकिन बख्षी जी यहां पर एक और एंगर निकल कर सामने आ रहा है जो सी बी आई में जॉइन डारेक्ट जी देखिए वो आत्म समर्पन का तो केवल धकोसला रच रहा था जी वो बेवज़े की शर्तें रख रहा था कि मेरे खिलाव सारे केस विड्रॉ किये जाएं कौन सी सेल्फ रिस्पेक्टिंग सरकार ऐसी बेहुदा शर्तें एक्सेप्ट कर सकती है आप तो पर मनसा जाहिराम आईडी सिंग के पास आप पर आप चाहिए था बिल्कुई हम आईपी सिंग जी बताएं क्या कहना चाहरा है आप इस पूरे मुद्वे को अभी सुन रहेंगे जिडी बक्सी साथ को भी आप सुन रहे थे क्या आपका क्या कहना है त्यागी जी को मैं जी त्यागी जी को मैं सुन रहा था और उनके सुजाओ थे कि जिस प्रकार सील कमांडों अमेरिका से चल कर आते हैं और पाकिस्तान के अंदर आपरेशन करते हैं और उसमा भी लैदें को मार देते हैं एक बात समझनी होगी कि अमेरिका और पाकिस्तान के दोनों के रिश्टों को ध्यान देने की जरूरत है मैं समझता हूँ कि अमेरिका लगातार पाकिस्तान की मदद करता रहा है और भारत और पाकिस्तान के जो रिष्टे हैं वो बहुत ही तेंस रहता दोनों के रिष्टों में और आज भारत के साथ साथ पाकिस्तान भी निउकलियर इस्टेट है और जब भी भारत कोई कारवाई करता है तो साथ साथ दुनिया में जाकर पाकिस्तान कहता है कि भारत के खिलाप मैं निटलियर आम स्प्लाई कर सकता हूँ अगर मुझे लगातार भारत दबाव देगा अनुची दबाव देगा तो मैं इस पडा़ की Black Male नहीं ये तो पाकिस्टान करता है आई पी सिंग साहब आई पी सिंग साहब आपसे आपती है यहाँ पे क्योंकि भारत ने जो 20 Most Wanted आतंकवादियों की लिस्ट जब सौपी थी पाकिस्तान को तो पाकिस्तान उसके दूसरे नमबर पे दाउद इबराहिम का नाम था और पाकिस जाकर के वहाँ पर कारवाई करता है तो वो इस बात को लेकर के अंतराष्टिये मंच पे नहीं जा सकता है कि वो उसकी नागरी की हत्या कि क्योंकि सबको पता है कि दाउद इबराहिम भारत में दोशी है मुंबई बलास्ट का और भी बहुत सारे मामले हैं जिसमें वो यहां तरक और बितरक का विशे नहीं है यह सो विग्जित है कि जब दोई पर बहुत दबाव बना और गल्ब को छोड़कर दाओद इमराहिम ने अपना सिल्टर कराची के सुरचित असानों ने जहां आरभी का बहुत बहुत बेश है जी और ऐसे दो दो असान है जहां फिसना कि पारिश्टा का जुका उससे प्रते रहत है उसे इंप़ायर दुनिया में बहुत बढ़िया और जूप आर्ट ऑट से वे पाकिस्तान को मदद करता है लेकिन हमारी जो एसी दो प्द्ढ़ पद्द करतए और इससे जो राष्टी सुरस्टा चला कार है उनके कायों को देखते हुए संकिरेश लбीजNS जिसतर नाम की कोई चीज्ट केद्र में जल हुए जिस तरह से मौधी सरकार कारे करते दाउद के मामलें पर में भातिंतर पार्ति के अपने मित्ब को सुन रहा था भी तूब वितर्क कुतर्क और वितांड बाद करने का काम कर रहे हैं और स्वमी अपनी पीठ अपतफा रहे हैं, स्वमी अपनी कौपी जात रहे हैं, तो ऐसा ना करें, देखिये आपकी प्रधारमंत्री महादय ने, विचे इस लूप से बारतिंतर पाइप के लीजर नहीं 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 पहुती जी ने, हो रादने सिप्क पार्टी के लोगों को उसमेदा बैयां देने चाहिए उसको जाओ ने निकरना पर ने पर नहीं करना प्रदान करेंगे अ अब जो आप अपने पर दिया उसके बाद आप इंतर वाद नहीं पाएंगे और शाहिए इनसे बढ़िया आवाज मेरे पास है बुलंद आवाज है और बुलंद कंटेंट्स में दे रहा हूं वी ओर्सका आपके उदर से जाजना सिंग साथ आप जल्दी उसको कहना हूं का आई पी सिंग्जे सुन लेते हैं राजी प्राइब लेगे तो यह चिंता का विशाए भारतिय राजनीती के लिए मैं मोदी इसे कहना चाहूंगा कि फिर पर अपने बड़ बोलेपन से बाज आए और देश को यह वास्तिता बताएं कि दाउद है कहां और दाउद के भारतियंतर पार्टी का क्या एक्शन प्लान है बिल्कुल आई प स्थोडियो और बीजिया में आए भारतियी आपको सुनाते हैं। नित्यानंदराई में तो जो एक फोन टैपिंग हुई थी दाउद की जिसमें वो कराची से बात करा था दुबाई में उस दोरान भी आवाज तो आ गई थी लेकिन दाउद अब जवाब को कब भारत लाएगी क्योंकि मोदी ने मोदी जी ने जरूर कहा था 2014 में जो चुनाव उते लोक्तवा चुनाव पहले कि अगर हमारी सरकार सब्ता में आती है तो हम दाउद अबराईम को पकड़ के लाएंगे लेकिन अब जवाब क्या है इसका? अमेरिका की थी इंकैटिबिल थी उसके अंदर और उन्होंने बहुत धैरे बरता जिए भाद एक कबिटमेंट था अमेरिका के प्रेसिदिन साथ आपको रोखना चाहेंगे आप ये बात कह चुके हैं एक वार राजीव त्यागी जी क्या कहना चाह रहे हैं वो उनसे पहली बात तो ये केना चाहूंगा 27 अप्रेल 2014 का मोदी जी का वक्तवे निकलवाली जी उसके पता चल जाएगा उनने क्या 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 और 27 दिसंबर 2014 को देश के ग्रहमंत्री ने क्या वक्तवे लिए दाउत के बारे में उससे आपको पता चल जाएगा कि भारतिंतर के दवाई मंगाले से यादा सुनके ठीक हो जाएगी नंबर एक नंबर दो बात मैं कहना चाहूंगा नंबर दो बात मैं कहना चाहेगा निन्यानवे से दो याद चार के बीच में चानवे से दो याद चार के बीच में सांते सु संदी की और कॉंग्रेस के 10 साल के रिजीम में हमने 26 देशों संदी की जिस तक सामिल है बकसी चाहाएगी तो असाथ जिस तरह से आपक सालने के पाagrest नेसिन चायर के कह रहे हैं अपरेसं किया और लादेन को आमाल गिरया उस तरह की तरीके का उपरेसं भारत के लिए करना पाकिस्तान में आसान नहीं है या कहाँ जो संभब नहीं है कि आपको लगता है इस सही मी यह संभब नहीं है याजिसे कर संभब नहीं है तो कैसे संभब बनाई जा सकता है क्यों नहीं संभब हो सकता आपके पास सारी capabilities हैं जो आपको चाहिए इछा शक्ती का प्रदर्शक और ऐसी चीजों को चुपचाप किया जाता है उन्हें रेडियो टीवी पे डिसकस करके थोड़ी न किया जाता है मैं समझता हूँ ये बहुत गलत डायलॉग छेडी गई है अगर वाके ही में आप सीरियस हैं तो आपको इसके बारे में कोई बाचीत नहीं करनी चाहिए लेकिन अगर आपके पास केवल एक मिकल्प है कि जाब हम पाकिस्तान की कोर्ट में जाके केस दायर करेंगे तो करिए आप अभी तक हापी साइद के पास जो देश रूल आफ लॉप पे बेस है ओ देश कभी भी ये एक्सेप नहीं कर सकता हमारा देश कोई बनाना कंट्री नहीं दाउत इबराहिम जैसा ड्रेडेर अगर टेररिस कुछ शर्थे रखे और उस शर्थ नहीं मंजूर हुई तो नहीं आने से वो शर्थ संडूने को तयार नहीं मुझे लगता है कि ये इसमें फजल वर्थ टाइम घमारा होगा और इस बाते से कोई दम नहीं है we are unnecessary glorifying the image of Daudh Ibrahim by saying that he was ready to surrender but government did not accept if at all really Daudh Ibrahim wanted to surrender then he should surrender still the trial is pending he can prove his innocent but that has not happened बट नौ अननेसेसरी इस डिबेट इप बिग रॉप्ट अप पूर नौ रिज़न राई नहीं क्या कुछ कहा था किस तरीके से उन्होंने जो सवाल पूछा था उस पर लिखे जवाब के बाद यी पूरा विवाद खड़ा हुआ था लेकिन अब इस पर क्या कुछ कहना है बी अब तक जो है पहले इसकी जो गवर्मेंट रही है अब जो आपकी गवर्मेंट है अब तक क्या कुछ ने किया दिखे जो प्रस्ना हमले पर्वेर्मेंटे में उठाया है उसके संब्ध्य में अनुकूल जवाब सरकार के तरब से वही राजमेंटरी द्वारा दिया दिया और जो प्रस्न ठाय थे कि दाउद समय अन आतनकवादी जो अन अपरादों में बाद चीथे उनके प्रत्याप्री का मामला कहां है और इससे भी क्या है रुस्वनों ने दिया है कि दाउद का पता अस्थाईगुन से हमारे पास जैसे ही जेगा और है भी अजन की देसों में जो पिःहार इते भारत के के अपने इंडिया जो आत्यकवादी के अन देसों में उनके लिए भारा없ं आज संरकार में इंडिया की सर pada काम ऐगी की है उसका मिरूंने हो तो तरही लोगों के प्रतेरपण के संबंदित देशों को लिखा भी गया है और दाओद के विशह में भी उसे तना है कि सरकार के ऐसी कुप्रितियों बार बार पाकिस्तान में है बहुत पहले से बात आ रहे हैं करवाई तो पुष्ण में प्रयास प्राडब किया है और मिश्ची प्रयास प्राडब करने हैं मुद्धा ये भी उठता है कि दाओद पिश्ची नांटी थ्री से मुस्ट वांटेट अगर बाहर है तो इंडिया में जो उसका कालो पार है सरकार को क्या पहले इस पे भी लगाव लगानी चाहिए प्रयास प्राडब करने हैं और मिश्ची प्रूप से उन सारे विश्चियों पर जो आप यहाना दरना चाहते हैं उस सारी प्रयासों पर कर्मयों पर दियास करना हो, है मैंसे लए कावगों तो यह जो नित्यानंद रायज रायज 23,atters उचलप औरकाथी सरकार की अपनी कूटनीती होती है यही एक बज़े रही है, उस सायज की जो कहness की राजे मंतरी ने ऊभला AG जाण का पता नहीं है हलाकि अगर बात करें तो सरकार जो है वो लगातार इसके लिए प्रयास रहते हैं और इसके साथी जो इच्छा सकती बीजेपी सरकार दिखा रही है पिछली सरकारें नहीं दिखा पाई है और बहुत जल्ड इसके अच्छे परणाम देखने के मिलेंगे अगर इच्छा सकती हो सरकार में तो इस ऑपरेशन को अंजाम दिया जा सकता है क्या आपको लगता है इच्छा सक्ती की कभी पिछले सरकार में भी थी और इस सरकार में भी है सिर्फ राजनितिक फायदे और चुनाव जीतने मात्र के लिए जो है डाउद का इस्तिमाल भारत में भी हो रहा है और पाकिस्तान में भी हो रहा है अपने यहां पेइंगेस्ट बना के रखा हुआ है और भारत में भी उसका कुपनितिक इस्तेमाली हो रहा है ऐसा लगता है कि दोनों देशों में जिस तरह के राजनितिक हालात है उससे दाउद का भारत में आना या उसका प्रत्रफण करना जिस तरह करना जिस तरह करना है आदमी अच्छी तरह छुप जाए अच्छी तरह काउंटर मेजर्ज ले अगर हमारे देश में बड़ी अनफॉर्चिनेट बात यह है कि हम दुनिया को ये दर्शा रहे हैं कि पाकिस्तान के खिलाव एक मात्र विकल्प हमारे पास है वो है रोना या तो अमेरिका की गोहार लगाते रहे रोते रहे या पाकिस्तान की अदालतों में जाके सप्लिकेंट्स की तरह रोते रहे तो फिर आप डिसकॉशन कर सकते हैं जितनी मर्दी आप चाहें लेकिन अगर आप सीरियस हैं तो आप इस पे चूप रहेंगे आपके विल्कुल बक्साब आपके इस सवाल का जवाब हम दोनों नेताओं से भी लेंगे एक आकरी सवाल आप सम ये भी जानना चाहेंगे क्या भारत या भारत की सेना कभी इस तरीके के ऑपरेशन को अंजाम दिया है आप लोगों ने देखिए हमारे पास स्पेशल पॉर्सेज हैं जो ट्रेंड हैं जो 24 घंटे इसी के लिए ट्रेडिंग कर रहे हैं आपकी और भी खुफिया एजेंसी हैं जिनके पास खुफिया केपिबिलिटीज हैं अगर आप फैसला बना लें कि आप इसे करना चाहते हैं और इसे logical conclusion तक ले जाना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं ऐसी चीज़ का जब फैसला लिया जाता है तो चुपी और शांती रखी जाती है, चिलकाओं नहीं की जाती, आवाज नहीं की जाती, चुप चाप से जो करना है वो कर दीजिए। अंडरक्षण मिल रहा है दाउद अबराहिम को, वो दरसला पाकिसानी कूफिय एजंसी आईएसाई की तरफ से मिल रहा है, तभी इसनी ठाट है उसकी वहांपर. देखिये ये सारे आईएसाई के मोहरे हैं, ये पूरी रच्ट Peanut, ये पूरी हस्प लुजाहिदीन, ये साब आईएसाई का प्रेसा खाते हैं, आईएसाई से हत्यार बरूध, गोला बरूध, इन्हें मिता है, ट्रेडिंग बिलती है, और आईएसाई ही इनको इंडक्ट कर कि यहां इनके खिलाफ कानूनी कारवाई पाकिस्तान से करवाएंगे पाकिस्तान ने तो इनको भेजा आपको मारने के लिए बिल्कुल बख्षी जी यही वज़ा है कि जल्दी आप यह कहानी बंद करें यह लोरी सुनाना बच्चों को बंद करें और अपना काम करें बिल्कुल और फोन की जो बादचीत अभी सामने आई थी जिसमें कराची से दुबाई में जो बादचीत हो रही थी दाउद के बीच और ये बात भी साफ है कि जिस तरीके से दाउद ने अपनी बेटी की शादी भी कुले आम की थी कहीं भी जो पुलेस है जो इंटरपोल है वो तक नहीं पकड़ पाई थी अंदाजा लगा रहा है यहां पर अपने आप में है कि कितने खुले में और कितने ठाट के साथ दाउद इबराहिम भूम रहा है चाहे वो फिर पाकिस्तान हो चाहे फिर वो दुबाई हो क्योंकि वो दाउद ये खुद कह रहा है उस बातच पाकिस्तान की है उनके साथ उसका रिष्टा बेटी का नहाता है शरे आम धूम धाम से बेंड बाजे से वो बेटी की शादी कर रहा है और हम लोग यहां कह रहे हैं कि हमें पता नहीं तो राजीव बक्सी साब इसके बारे में अगर राजीव त्यागी जी हमारे साथ इसके प्रवक्ता है राजीव जी आवसे वे सहाल है जिस तरीके से बक्सी साब कह रहे हैं कि वो ठाट से वहां पर रह रहरे हैं और पता ऐसा नहीं किसी को नहीं जी जीड प्रासी कसography चानकार में पिलोगों को पता था और आपके ससंकाल में ही बताये गया था कि दाउध आजाए ना ही अब NDA की सरकार अब आई है तो हो रहा है क्या लगता है कि आप दोनों मिलकर के एक गुसरे पर आरोप परत्यारोप कर रहे हैं लेकिन सही में अगर उसको लाना है यहाँ पर यहाँ वहाँ पर जिस तरह से बक्ति साहब कह रहे थे कि वहाँ मिलिटरी ऑपरेश आपने दो तीन सवाल मुचे हैं कॉंग्रेस पार्टी ते क्या किया क्या नहीं किया उसके विशह में आपको बता चुकरा हूँ कि हमने 26 देशों के साथ 10 साल में प्रत्रपर्ण तन्दी की अबू सलेम से लेकर के अबदुलकरीम कूर्णा जैसे आतंक पादियों को हम आयते जिनको कंधार भारत्रपार्टी की सरकार छोड़ के आई थी मतरत आलम को हमने 10 साल लगातार जेर में रखा जिनको कश्मीर में उन्होंने छोड़ने का काम किया मैं एक प्रश्णा आपने जो भी बहुत च्छी बात कही कि ISI का एजेंट है दाउद और ISI कश्मीर में करना चाहती है तो कहीं ना कि आउद का हाथ पाकिस्तानी जंडे जो फेराए जा रहे हैं भारत्रपार्टी की सरकार आने के बाद और गिरानी खुले हम पाकिस्तान जिन्दाबाद के नारे लगा रहे हैं तो उससे निस्वित उसे पाकिस्तान भारत्रपार्टी को जवाद तो देना होगा मोदी जी को जवाब तो देना होगा एक तो यह विशह हुआ दूसरा विशह यह हुआ मेरे मित्र से मैं पूछना चाहूंगा कि ओसवां बिन लादेन का जब आपरेशन किया था अमेरिका ने तो क्या अमेरिका यूएन गया था यूएन में तो नहीं गया था तो आज वो लखवी वाले मामले में वर्तमान केन सरकार मोदी जी की सरकार यूएन में चेले गई तो निशित में से कंदों पुझा हुए या नहीं हुए है तो आजिए याजीम पूचा है ऐसका जवाओं हम आई ले लेगे लिए खिर आपको सुनेंगे पहले आप जिए राजीम पूरी करने दीजे पहले अपनी बात पूरी कि दिए खुब हुए है आज मतरत आनम को जिस तरे से बियानी खिला ही और गिलानी को जिस तरे से कश्मीर बियानी खिला रहे हैं ल्कवी के मामले में पिंद्र सरकार ने यही बात बोली थी हमें पूरे जो अब सबूत है वो हमने पाकिस्तान को ये फिजियो से जमानत मिली तो क्या दाउत के माने में भी ऐसा हो सकता है पाकिस्तान को रोकना चाहेंगे इसमीच हमारे साथ एक दर्शक जुड़ गया है पाकिस्तान को रोकना चाहेंगे इसमीच हमारे साथ एक दर्शक जुड़ गया है और दर्शक भी अपनी बात रखना चाहा रहे हैं इस बुद्धे पर जी बताएं क्या कहना चाह रहे हैं आप आपिडल जी बताएंगे अज वे आज 22-23 साल गुजर चुक हैं लेकिन उसका मास्टर माइन दाउद इवराहिम आज तक पिकंजे में नहीं आया है भारत सरकार बारबार उसको कवज में लाने की बात करती हैं लेकिन आज तक असफ़र रही हैं अभी कुछ दिन पहले भाई नेता हैं दाउद इवराहिम के छुपिर पाकिस्ता में रहने आज ना रहने की बात कह रही थी लेकिन आज तक इसको पता नहीं कि दाउद इवराहिम कहा हैं यह बहुत दुखर गटना है और जल्ब से जल्ब भालत सरकार को दाउद इवराहिम को बारत में लाके उसको पड़नी चाहिए बिल्कुल और इस वक्त हमारे साथ सीबी आई के पूर निदेश्या का जोगिंदर सिंग जी विजोड़ गए हैं बहुत बहुत स्वागत है जोगिंदर सिंग जी आपका वंदे मात्रमी जोगिंदर सिंग जी जी इस तरीके से दाउद इवराहिम का जो मुदा है वो उटा है बात अगर सीबी आई के रोल की इस पूरे मामे में की जाए तो दिल्ली के पूर पुलिस कमिशनर दीरज कुमार जो उस वक्त सीबी आई में डियाई जी के पत पर थे उन्होंने बात क आप क्या कहेंगे देखिए साब एज़ा है सीब्याए के अपसर विश्ब करने की कोशिश करेंगे और अब सुनते है अभी शेक मनू सिंग भी कांग्रेस के प्रवक्ता है उनका क्या कहना इस पूरे मसले पे एक वार अभी शेक मनू सिंग भी को भी सुन लेते हैं अब आपके दाओद इबराहिम जी को अफर नहीं पाएं ला नहीं पाएं लेकिन ये कहना कि श्री दाओद इबराहिम जी घायम को मालूम नहीं है इस वहां कि अबाद देश टुगा देश जानता है कि सबसे सर्वोज क्रिमिनल शेरी में इसके सावज इबराहिम आते हैं अब आपके पूर नहीं जानते हैं और भी ऐसी कई साइटिंग्स हैं दुबाई में हैं तो यह कहना तो बहुत ही हमारे कुए एक प्रुप्या पर लगाई है तो इसको कमज़गा है CBI के पूर निदेश्शा का जोगिंदर सिंग जी हमारे साथ इस वक्त फोल लाइन पे जुड़ गए हैं जोगिंदर सिंग जी दिल्ली के पूर फूलस कमिश्टनर नीरज कुमार जो कि उस वक्त 1993 से लेकर 2002 तक का CBI में थे उन्होंने बात कही थी कि 1993 के ब्लाइक के बाद दरसल डाव दरान का उनके पास फोन आया था वो भी एक नहीं तीन बार फोन आया था कि वह आप मुस्तमरपॉंड करना चाहते हैं लेकिन उन्होंने यह बात कि कुछ अधिकारियों ने इसमें दल्शस्पी ही नहीं हैंगे देखिए साब ऐसा है कारवई तो सरकार करती है देखिए नहीं करती सीबिया के पास कुछ उठाटी नहीं है विदेशों से डिल करने के लिए तो यह दूसरी बाद ही है कि केस को अभी आपके पास बात्ता हो गया है तो बाइस साल में कौन सी अबूनेंस मैंने गी अब आपने फैकर दूसरी कीजिए को उसे क्या है तो बैस समझता हूं कि यह जो है डिल इसक्मान में बाद में रिनाई किया हूं मेरे डिय जी थे अजी को बात पर दी तो यह जो है एक पैक्त है कि वह पाकिस्तार में है हम सबी रारे सबी लोगों रिश्य भी है पर आपक किसा क्या है है अिजैंद्श नहीं होगी जो आप किसी को खेंड निकर सकी है जिय जोगी द गर तो एक सवार यह belang कि बॉला एक्षिज के मताबशे करें लोगों हमके साथ साल अगर विश्य को सबने नहीं आता है या साल साल तक लापता होता है तो उसे ने मान लेता है तो उसकी बात ही खत्म जाथी तो क्या दाओद इब्राएम के कैस में यह चीज लागू नहीं होता नहीं दुपी साथ ऐसा है यह तो जब पूरेंगे यहां पर आएगा तो वकील लोग इसका फैसला करेंगे और जी चुकर बड़ा सीरिस इंसीडेंट हुआ है और कुछ डिरेक्ट एविडेंस तो है नहीं इना उसके ख़ाफ है वो चलागे है पाकिस्तार में करके कुछ लोगों की स्टेटमेंट है और एविडेंस एक्ट की मदाबक कंफेशन में बफोर तो पुली पुली सभीशन इ करी तो फरी ऐसी दाउत का मुद्ध लेकि अब गूप चरहेंगे जाओं लेकिन जोगिंदर सिंग जी यहां पर सीबियाए के अधिकारियों के साथ साथ यहां पर जो सीबियाए में जॉइन डारेक्टर रहे थे शांतू सेंड उनका भी नाम सामने आ रहा है उन्होंने कहा है कि दरसल जो दाउत था वो सरेंडर नहीं करना चाहता था वो सफाई दिना चाहता था कि तेरांबे के ब्लास में उसका कोई रोल था ही नहीं नहीं देखिए ऐसा है इंदोस्तान के लास के मताबक एवरीबडी इनुसेंट तिल पूट गिल्टी तो अजर आपको का पड़ी तब तब सार्जनिक रूप से चाहे पार्लेमेंट हो चाहे इस्टूडियो हो या चौप चवराय हो सब जज़ए उस पर चर्चा होते रही है कि दाउत इमराहिम कहा है आमो का अतनबादी कहा है मैं समझता हूं कि देश की जो खूफिया एजिंसी है उसके सामने ए तो सवाल ये खड़ा होता है कि स्री जोगिंदर सेंगी भारत के प्रस्तिष्टित सीडियाई के डारेक्टर है उनकी भूमिका पूरा देश जानता है देवाक उनकी तिपड़ी से हम सब वाकिब हैं और मैं समझता हूं कि मानि प्रदान मंत्री जी के को जो एक वरस्ता भी वक्त मिला है देश के हाला को दिगार के जो कॉंगरेस और उपियर्ट सब्सक्राइब अगर कोई सवाल पूछना चाहते हैं जोगिंदर सिंग साथ से तो आप पूछिए सीदा सवाल राजीब त्यागी जी अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो पूछ सकते हैं श्री जोगिंदर सिंग जी रिटायद डारेक्टर हैं इसलिए मैं समझता कि वर्तमान एगेंसी जो कुछ भी काम कर रही होगी पूछना चाहरें तो आप राजीब त्यागी जी कुछ पूछना चाहरें राजीब जी बताएं क्या पूछना चाहरें नहीं पूछना चाहरा रहताई जी आप बता है कि यह गर नितिक वक्टबंब देने से क्या राजनितिक बड़बोड़ा पन कने से दाऊथ पकड़ा जाएगा क्या रालिगतिक सेंटीमेंट कैश करने का ये लोगों के सेंटीमेंट कैश ने क्याश दोगा कि मोदी लेह kobs जाते है और आइपी पेशिग्ट ओपनी तरफ जाइए या गई और बीचे चले जाइए उसने कोई परखने पड़ेगा लोग बाग जानना चाहते है कि आपने वादा किया था अच्छे दिल लाने का क्या दाओ को फार के लाए आज पार्लेमेंट में जिसके ले स्केटमेंट आया है उसके पाकिसान को एक उठनी तिक विजए ये बिल गई है पाकिसान क्या पार्लेमेंट के ले पार्लेमेंट के ले बाग दाओ को रोखना चाहेंगे इसमिश हमारे साथ एक और दर्शक जुड़ गया है उनसे भी जानना चाहते है वो अपनी बात रखना चाहरा है जी बताएं हलो मैं वर्ल बोल रहा हूँ डैली से और मैं बताना चाहूंगा कि सरकार को लगाते हैं कि बस्त ने बंद कर देना चाहिए बस नै अपने ही जाना करूंँगा जो काम सरकार का है वो सरकार जानman की किस तरह करा जाए और उसको उसे करने देना चाए हुए और उसके काम में दखल बंदागी बिल्कुल नहीं करने चाहिए पेल्कुल जोग अंदर सिंग चीप हमारे साथ बनी वह इकार कि सेब्रम दैखनिया कि यहां पर होने के बात आ रही है पाकिस्टान साथ इंकार कर रहा है हमें भारत की तरब से कोई भी थये गए और साथे साथ यह भी इंकार कर रहा है कि हमारे यह यहाँ पर दाओद इब्र ताइम नहीं है रहे देखिए सब ऐसा है हलो जी यह चीज है थैसला सरकार करती है तीविए किसी को बेज के पड़िक ली ला सकती यह सरकार की इच्छाओं शक्ती फेटेम्ड करता है। क्या करना चाहते हैं ज़िए पाकिस्ता अमेरिका ने को उसे गर में मार दिया था यहां हमारे विच्छ वसक्ती हाई नहीं क्यों काम करने की प्रावलम यही है विच्छ वसक्ती होगी और कानून जब तक बदरी नहीं जाएंगे तो यह चीज़ें चलती रहेंगी यह लेकिन जोगिंदर सिंग जी अगर बात की जाए कि जो बाचीज फोल पर जो बाचीज दाउद और जो कि कराची में बैटा था उस वक्त और दुबाई में उसने बात की थी उस वक्त जो यह बाचीज सामने आई थी अंदाजा लगा जा सकता है कि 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 खुले आम जो दाउद अब प्राइम है वो घूम रहा है अपनी लड़की की शादी वो दुबाई में करवा रहा है सारी जानकारी इंटर पोल को है लेकिन बावजूद इसके कोई कारवाई नहीं उस बातचीत के सामने आने के बाद सर्वलांस से पता लगाया गया था कि वो कराची में ही सित है उसके ब अब वो जो है अडवानी साथ भी गया से वहां पर पाकिस्तार में किसी ने इनकी बात नहीं मानी जी तो यह एक वीक कंट्री के यह इंडिकेशन है कि हम अपनी इच्छा सकती जी इंपोज नहीं कर सकते जी अगर अमेरिका जाके उसामा विन लेनिन को खत्म कर सकता है जी सकता है दोस्तान में स्वाइब हैं यही क्योंगा इच्छा सकती रही है करने के लिए इस सब भी अपना वक्त गुजाते हैं जो भी बार दीशना है फिर से जी आप बैकुल चलिए शुक्रिया पूर्में दिर्श्ट सिभी आए कि मास्ता जोगे दर सिल जी जुड़े वे राजीर जी सबसे पहले आपके पास भी आना चाहूंगी राजीर जी जिस तरीके के मामला हरीबाई चौदरी के लिखित बायान पर उठा है लेकिन एक बात यह पर और सामने आ रही कि इस पूरे मामले के बाद अब अधिकारियों पर थोप दिया गया है कि जिस अधिकारी ये बयान तैयार किया था लेकिन इस तो अब जो अधिकारियों पर सारगे ठीक रप ओडिया है कि सरकार नाम की चीज़ केंदर में रहने गई हैं एक साल में ही और सरकार की कलाई हर विशे पे खुलने लगी है और निश्यत रूप से हर मामले पे सरकार यूटरन कर रही है और मुझे रखता है मोदी जी को अगर नॉबल प्राइस मिलता हो यूटरन के लिए तो उनको मिल जाना चाहिए और लोग के अच्छे दिन निल आ पा रहे हैं तो मोदी जी ने बिल्गोर आईटी सिंसाथ से भी पूछेंगे लेकिन इससे पहले हम चुछेंगे अपने बड़ बोले पन से बाजाएं अपने जूट से बाजाएं तब ही जाकर के देश में वो कुछ रोग के अच्छे दिन लाटकते हैं अभी तो जन्ता दिन लागी है हम पूछेंगे हमारे साथ जुड़ी हूई है गिर्जा व्यास से बात की हमारी संबादाता निलम शुक लाने देखते हैं गिर्जा जी ने क्या कहा है तुप्य सरकार से बीजेपी ने कई बार ये सवाल किया कि वो दाओद को क्यों नहीं पकड़ रहे है जबकि उसका ठिकाना बार बार बीजेपी द्वारा बताया गया हमारे साथ पूरो केंद्री ए मंत्री गिर्जा व्यासें गिर्जा जी जिस तरह से आप लोग को पता ठीकाना बताया जाता था आप लोग गिरफ्तार नहीं कर पाते थे अब क्या हुआ बीजेपी को वो क्यों नहीं गिरफ्तार कर पा रही है दाउज इब्राहिम को देखे आश्यर की बात ये है कि वो बताते थे ठीकाना और जैसे कि ठीकाना उनको मालूँ हो आप जानते हैं कि यूपिय की सरकार बहुत सटीकता के साथ बहुत कहना चाहिए कि सुक्ष्पर जिस्टिस से देख रही थी कि कहां पर ये लोग है लेकिन उसके बावज़ूत उनको पकड़ नहीं पाते थे क्योंकि बदलते रहते थे इस्तान पर अब जब उनसे स्वाल पूछा जा रहा है कि भर अब क्या हो गया एक तो पुरा साल हो गया उन्हें उन्हें पकड़ना चाहिए था और वो कहता है कि हमें मालूम नहीं है तो ये एक तरह से हस्यास पर इस्तिती नहीं है बलकि सरकार के किये गए और बीजेपी के किये गए कारे को एक दम उलट फेर करना है यू टर्न होकर के जो उनकी आदत है कि उन्हें अपने सारे वादो पर यू टर्न कर दिया उसी तरह उन्हें इस बाद पर यू टर्न कर दिया और खुले आँ मंतुरी जब संसर्ब में बियान देते हैं कि हमें मालूम नहीं है तो इससे ज़ादा क्या सिटी हो सकती है क्या आपको लगता है कि विपक्ष में रहकर शोर मचाना आसान होता है जब आप सक्ता में आते हैं तो चीजों को तामिल करना मुश्किल हो जाता है नहीं मैं आपकी इस बात से पूरी तरह से सहमत नहीं हूँ हालांकि थोड़ी आशिक्त रूप से ये बात है कि एक क्रिश्चन करना और फिर क्रिश्चन को वापस उसको करना थोड़ा मुश्किल जरूर है लेकिन असंब हो नहीं है और यदि बिल हो सरकार में लेकिन सरकार के आपत्य आने वाली है आपत्य आ चुकी है और पूरी यूपिय के सरकार इसमें फेल हुई है तो हर बार की तरह इस बार फिर बीजेपी ने यूटन लिया है ये कहना है गिर्जा व्यास का अपनी हर बात की तरह इस बात पर भी मुकर रही है अगर उनके पास पता ठीक आना है तो वो क्यों नहीं दाओद इबराहिम को गरिपतार करते बार बार सवाल उट रहे कि आखिर क्यों नहीं बात की जा रही है और एक सवाल यहां पर और यहां पर उटता है जो हमारे साथ बीजेपी के नेता हमारे साथ आई पी सिंग है उनसे जानना चाहेंगे आप से लट दो दूसरा जवाब दिया गया है वो भी दूसरे आफी के राज्य मंतरी हैं आपको क्या लगता है ये मामला जान बुझ करके सरकार लोगों को या जनता को उलजाने के लिए क्योंकि इसमें से कुछ निकल के नहीं आ रहा है एक वार बीजेपी सांसद सवाल पूचते हैं एक मंतरी जवाब देता है दूसरा मंतरी फिर उसकी जवाब को काट देता है क्या आप ये कहना क्या चारी है वीजेपी क्या सही में एक हौचपौच की सितिखरा हो गई है इसको वार ऐसा लग रहा है कि जान बूच करके ये किया गया है बिलकुल नहीं देश की संसद म जितने भी सरकारे रही हैं जो भी रूलिंग पार्टी के सांसद होते हैं वो अपनी सरकार पे प्रस्न करते हैं और उनका प्रस्ना आया को सवाल भी अच्छा था नित्यानंदर आईजी से भी बात चीक हुए सवाल भी ठीक हुए है इंटर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्ट सवाल तो ठीक था आई पी सिंग सहाब लेकिन जवाब जो आया है उस जवाब से आपती है ये पूरा मामला ही उसी की कारण हुआ है अगर आपके एक मंतरी कहते हैं कि नहीं पता मालूम नहीं है तो फिर दूसरा राजी मंतरी आकर चुसे काटता क्यूं है आकि जवाब देने पर चाहिए नहीं होनी चाहिए नहीं कि कि किसी वे ऐसे विशे पे कोई चर्चा चैनल पर नहीं होनी चाहिए जोट बोलने वाले लोगो पास जवाब नहीं हुआ करता जो जूट बोलते हैं बड़ बोले होते हैं उनके पास पर एक बात होती है जोट बोलते हैं जोट बोलते हैं लोगता प्रिस्टर नहीं चलता है लुट जी उसी बाप बेटी की सरकार के साथ बैच करके अलगारी को बिल्कुल समय के प्रिया नहीं है राजीव जी हम आईपी सिंग जी से भी पूछ लेते क्योंकि गल्ती यहां पर हुई सरकार ने माने और कहा है कि अधिकारियों की गल्ती है जिन अधिकारियों ने इसे इस लिखे जवाब को तैयार किया था बेडा अधिकारियों पर पोड़ दिया गया है सारका सारकी घीवन में लोग अधिक और दरसक जुड़ गए उनकी बात सुन लेता है आई पिजिस था और दरसक अमारे साथ जुड़ गए वो भी अपनी राय जो सरकार जुनाओं से पहले कैटी थी कि दावत कहीं भी होगा पाकिस्तान में है हम उसे खेंज कर लाएंगे लेकिन वह अपने वादे पर कायम नहीं रही और मुकड़ गई इससे साफ जाई होता है कि सरकार बहुती नरम लुक अपना रही है जावदी रहाइं को लेकर आ जल्ती कहीं नहीं किसी ने किसी स्थर पर हुई है मानते हैं इंड retailers को अलशें को करकार कर और समय की कमिया में आप्लों से अफीل करना चाहेंगे कि हमारे टेलिविजन स्क्रीन पे जो नंबर है वाटसिप कर सकते हैं आप उसके और vm.sadra.com पे मेल के जरी भी अपनी राय हमारे साथ हमारे साथ हमारे भेज सकते हैं बंदे मात्रम इस कारिक्टरम के बारे में और SMS के जरी भी अपनी राय हम तक पहुचा सकते हैं आप जी राजीर जी बिल्कुल राजीर जी हमारे साथ जुड़े में है राजीर जी कोई गलती नहीं है बीजेपी का ये कहना है कि हमसे कोई भी यहाँ पर गलती नहीं हुई है हैं लेकिन क्या हैना ए लुकरम कि आ अगर युल्स कि बावीय को दें। प्रटेग देष दोहे को पखड़ने के लिए दोकर करें साथ कलिये आड़ी संटे के हांद hè Kingवेश पार्टी ने मोधी सरकार को किषी बीची पॉढ़ी रेंगे कर लगा सबर्द로 कर रहें करने कि अख्री में जबता है कि हमारे पास हमारे पास समय की कमी है जिसके आज में प्रत्य रोप करें दोर रूपने वाला नहीं है आपने कमेंट आप दोनों से हुचाहिए एक करके आप देदीजिए रादीर जी आप करेंगे आपने कमेंट देदीजिए प्रत्रा के पुत्र को लेकर आएगे उसके तैयारी करिया सेंजिर राउल गांदी ने अरतानी साल जूबर में अगले प्रोग्राम में हम उसके बात करेंगे आपको जोड़ेंगे आप कभी बोल सकते हैं अभी आप से आखरी कमेंट चाहरे है अगर आप नहीं देने लेकिन ह हमारे पास सारा और हमारे PCR से हमारे पास समय की काफी कमी है आप सभी महमानों को इस प्रोग्राम में जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवात हो आज के बंदे मातरम में फिलहाल इतना ही लेकिन जायेगा कहीं नहीं हमारे साथ बने रही है और देखते रहिए पॉब पावती ने अपने नाम से बेहन हटाने की अर्जी दे दी है जिस तहा समाजवधी सरकानी एंबिलियस डॉक्टरों की कमी को देखते हुए समाजक हिट को देखते हुए आयुश डॉक्टरों को अलिपेथिक दवाय लिखने का अधिकार देने का सैसला किया है उनसे निवे लालू अपने पीए से बोले इपने खिलाडी क्यों फुटबॉल को लात मार रहे हैं पीए बोले गोल करने के लिए लालू बोले सत्रा बाल तो पहले ही गोल है और कितना गोल करेंगे एक आगमी ने मशली पकली और घर आया तो देखा ना गैस थी ना आचा ना बिजली ना तेरी आदमी वापस मशली को नदी में तेक आया नदी में जाते ही मशली चिलाई कॉंगर्स पार्टी जिन्दाबाद जिन्दाबाद एक औरत ने अन्ना हजारे से पूछा बापु आप रोज रोज अंचन पर क्यों बैठ जाता हूँ अन्ना बोले क्या करूँ ओ लेडिस मैं हूँ आज़स से मजबूर डॉन को पकड़ना मुश्किली नहीं ना ममकिन है पापापाँ झाल झाल